स्रीमती रंजीत रंजन concern over negative impact of cinema on our youth मैं आपको कहनी पाऊंगी कि मेरे बेटी के साथ भी बहुत सारी बच्चियां थी जो college में पढ़ती है, second year में पढ़ती है आधी picture में उठके रोके चली गी कि इतनी आखिर हिंसा और इतना violence और महिलाओं के साथ disrespect को justify करना picture के द्वारा मुझे लगता है कबीर में जिस तरह वो अपनी वाइफ को treat करता है और इस movie में जिस तरह से वाइफ को treat करता है और लोग और समाज और picture भी उसको justify करते दिखा रही है ये बहुत ही स्वचने रिशे है दूसरा युवाओं पे सभापती जी बहुत सारे ऐसे examples है कि इन picture का, इन violence का और गलत negative role को hero की तरह पेश करने में हमारे आज के खासकर 11 वी और 12 वी के बच्चे इनको role model मानने लगे है कई इस तरह की हिंसा हमें समाज में देखने को मिल रही है जो example और जो उधारन वो पिक्चरों से लेकर आते है तीसरा उच कोटी का इतिहास है पंजाब का हरी सिंग नलवा का उसमें एक गाना है कि फड़के गंडासी मारी अर्जन वाली में ये इतिहास को एक गैंग वार में दो परिवारों की नफरत की लडाई में जिसका बेटा अपने बाप के प्यार के लिए मरता हुआ या फिरकुल उसके लिए वो भी जस्टिफाय ने कर पाई है ये पिक्चर और उसमें वो सरयाम हॉस्टल में कॉलेज में, बिल्डिंग्स में बड़े-बड़े हतियार लेकर मारता है और कोई कानून, कोई कानून, कोई law and order उसको कोई सजा नहीं जाता है ये भी हम पिक्चर में चस्क्रिफाय को है जहां तक आजजन वैली का सवाल है अजजन सिंग नल्वा जो कमांडर में चीफ को सिक वाज के जिनोंने मुगनों के खिलाब, जिनोंने अंग्रेजों के खिलाब उनकी बढ़ती हुई सत्ता को रोकने के लिए लड़ाई लड़िती, उनका बेका था आजजन सिंग नल्वा जो पाकिस्तान के गुजरा से वो जब पूरा इंडिया हमारे एक साथ था और उन्हों ने कई मुसल्मानों को 1947 में बचाने का काम किया था इस उच ओटी के इतिहास को आप एक गैंगवार में आप उस काने को बैट्राउन में दिखा के जो हमारी धार में कास्ता को भी बहुत जैदा तर्द मैस्ज़ करवाता है गुरुपोविक सिंग जी जो कोई सिखों के दसमें गुरु है वो जब मुखलों से लड़ाई नड़ में थे उन दाड़ी फोक एक दाड़ी फोक होता है जिसके तहर आप एक फोक सों के तहर अपनी फोस को जोश जोश पैदा करते है सर मेरा एक की सवाल है 30 सेकेड़ी माइ कॉन की सर थांक्यू सर संसर बोर्ड ऐसी पिक्चरों को बढ़ावा कैसे दे रहा है और किस तरह से ऐसी पिक्चरे पास होके आती है जो हमारे समाज के लिए बीमारी है ऐसी पिक्चरों का कोई भी स्थान हमारे समाज में नहीं होना चाहिए बहुत बहुत दन्यवाद दन्यवाद स्रीमती रंजीत रंजन जी